Roped का क्या अर्थ होता है यह आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Roped का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे रोप किया गया हो या जो रोप किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Roped कह सकते हैं। इसके अलावा Roped जो है वो रोप का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि रोप की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है रोप। और रोप का अर्थ होता है रस्सी से बांधना या रस्सी बटना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने बकरी को एक चौकी से बांध दिया या एक चौकी से रस्सी के साथ बांध दिया, तो आप कहेंगे I roped the goat to a post, I roped the goat to a post. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने उसे एक पेड़ से बांध दिया, तो आप कहेंगे they roped him to a tree, they roped him to a tree. या अगर आप ये कहना चाहें कि सीढ़ियों को रस्सी से बांध दिया गया था, तो आप कहेंगे the stairs were roped off, the stairs were roped off.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।